नमस्कार बागवान भाइयों, RangerOrchard में आप सभी का स्वागत है। मैं विजय बरागटा लेके हाजिर एक नई वीडियो। जो आज का वीडियो है ये कोई टॉपिक मैं आप लोगों के साथ डिस्कस नहीं कर रहा, बस मैं आप लोग को जो एक चीज़ दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप किस तरह से फ्रूट को तैयार कर सकते हैं या उसकी प्रॉपर कलरेशन किस तरह से आती है। आज है तारीख सताईस जुलाई और जिस एलिवेशन पे मेरा Orchard है वो है पचहत्तर सौ फीट। तो यहाँ पे जो ये वैरायटी है ये है वांश रॉयल। तो आप इसे देख सकते हैं कि पचहत्तर सौ फीट पे वांश रॉयल का जो सेब है वो किस तरह से बन रहा है। तो अभी हमारे पास हार्वेस्ट के लिए हम मान के चले हैं बीस से पंद्रह दिन के आसपास का वक्त है और सेब का जो साइज़ है वो लगभग बहुत ही अच्छा बन के आ गया है। और एक छोटा सा शॉर्ट सा विजिट मैं आप लोग को फ्रूट का दिखा रहा हूँ कि फ्रूट किस तरह से बन के आ रहा है। आप देख सकते हैं जो फ्रूट है वो किस तरह से निखर के आ रहा है और ये अभी नेचुरल कलर है, it's an pure natural colour. हम लोगों ने जो लास्ट स्प्रे किया था, मैंने आप लोग को डिस्कस किया था कि हमने जो लास्ट इसमें स्प्रे की थी उसके बारे में आप लोगों के साथ जानकारियाँ शेयर की थी हमने पिछले इसमें, तो उसका रिज़ल्ट मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि अगर हम पोटाश का प्रॉपर अच्छे से यूज़ करते हैं तो पोटाश हमें कैसी रिज़ल्ट देती है। तो आप ये कैल्शियम का रिज़ल्ट भी मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि बहुत से लोगों का एक डाउट रहता था कि हाँ जी कैल्शियम साइज़ चेक करता है, ये करता है। तो मैंने लगभग आठ स्प्रे किए हैं। अभी हमारा जो नाइन्थ स्प्रे है, हम तोड़ने से पंद्रह दिन पहले, उसके लिए अभी पाँच दिन बाकी है स्प्रे करने के लिए, वो अभी बाकी है तो स्प्रे करने के लिए। तो आप देख सकते हैं कि कैल्शियम का रिज़ल्ट किस तरह से फ्रूट में बना है साइज़। तो अब साइज़ हो गया। अब ये डाउट आप लोग का लगभग क्लियर हो ही गया होगा कि साइज़ कैल्शियम से नहीं रुकता है। अब देखिए कलर, फ्रूट की क्वालिटी, और आप देख सकते हैं कोई रस्ट नहीं है, किसी तरह का कोई टॉक्सिसिटी नहीं है या किसी तरह की कोई और तरह की कोई बीमारी नहीं है। तो ये सब कैसे है जब आप प्रॉपर मैनेजमेंट रखते हैं और Orchard में प्रॉपर न्यूट्रिशंस देते हैं। अभी कैनोपी देखिए आप प्लांट की, तो सनलाइट के लिए प्रॉपर खुला हुआ है और आप इसका फ्रूट देख सकते हैं किस तरह से कलर आ रहा है। अभी बीस दिन हार्वेस्ट के लिए और है, बीस दिन का वक्त है। अच्छी बारिशें हो रही है, अच्छी नमी पड़ी हुई है और बीच में सनलाइट भी प्रॉपर मिल रहा है। तो आप क्रॉप लोड भी देख सकते हैं प्लांट का और क्रॉप भी देख सकते हैं कि कलर किस तरह का है। साइज़ कई जगह आपको कम दिखेगा, जैसे कि ये वाले फ्रूट, क्योंकि जहाँ पे आपको डेंस क्रॉप मिलेगी, जहाँ हम थिनिंग नहीं कर, करी है, वहाँ पे क्या होगा, वहाँ थोड़ा साइज़ का इशू रहेगा। बट कोई नहीं, पुराने प्लांट है तो पुराने प्लांट में थिनिंग करना उतना पॉसिबल भी नहीं होता है। बट अगर आप थिनिंग नहीं भी कर पा रहे, बस प्रॉपर मैनेजमेंट अगर प्लांट की रखेंगे तो भी आपका क्या है, फ्रूट अच्छा बनेगा। तो आपको ये देखिए फ्रूट प्लांट में किस तरह से दिख रहा है। तो अंदर तक आप देख सकते हैं कलर अच्छा आने लग गया है, साइज़ लगभग पूरा हो चुका है। अब जिस चीज़ का हमें वेट है वो चीज़ है हार्वेस्ट के टाइम का। तो आप देख सकते हैं कि जहाँ सनलाइट प्रॉपर भी नहीं है, आप जैसे यही देख सकते हैं आप, यहाँ पे सनलाइट प्रॉपर नहीं है, ये बिल्कुल अंदर है। यहाँ पे भी आप देखिए फ्रूट की जो कलरिंग है कैसी आई है। और अभी बहुत वक्त है हमारे पास। आप देख सकते हैं यहाँ कितना शेड में है ये फ्रूट, बट कहीं ना कहीं इसमें हल्की सनलाइट इस तरफ से पास आउट हो रही है। न्यूट्रिशन अच्छा है तो फ्रूट में कलर भी अच्छा बन के आ रहा है। तो इस बार की जो साइज़ है उससे हम सेटिस्फाइड है, कलर से भी हम सेटिस्फाइड है। अभी वक्त भी है 20-25 दिन और अभी फ्रूट टाइम लेगा और अच्छे से ग्रो अप करेगा। बट जो तसल्ली है वो है क्वालिटी। इस बार का जो फ्रूट है वो पिछले साल से और बेहतरीन बन के आया है। ऐसा नहीं है कि अगर हमने पिछले साल क्वालिटी फ्रूट उतारा था तो हम इस साल कहीं चूके हैं, नहीं, हम इस साल नहीं चूके हैं। हम इस साल भी वैसा ही फ्रूट बनाने में सफल रहे हैं जहाँ तक मुझे, और उससे बेहतरीन फ्रूट है। क्यों? क्योंकि पिछले साल मेरे पास साइज़ का बहुत इशू था। बट आप कई जगह देखिए तो आपको ये साफ दिख जाएगा कि फ्रूट किस तरह से बन रहा है। तो बस आप लोग मैनेजमेंट अच्छी रखिए। अगर कोई मदद चाहिए तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आप लोग की मदद करना चाहूँगा। और एक चीज़ का मैं आप लोग को और बता दूँ कि अगर आप लोग सही से मैनेज कर रहे हैं चीज़ों को तो आप कभी भी अनसक्सेसफुल नहीं होगे। आप लोग किसी की सुनी सुनाई बातों पे मत आइए, बस अपनी मेहनत प्रॉपर रखिए और प्रॉपरली फोकस रहिए अपने गोल पे, तो रिज़ल्ट्स आप लोग के सामने इस तरह से निकल के आएँगे। अब इस प्लांट का साइज़ देख सकते हैं अभी कितना सा प्लांट है, और एक तरह से हमने इसको रूट स्टॉक है सीडलिंग पे ही है, बट इसके क्या है रूट्स डैमेज हो चुके थे, तो हमने कोशिश की है कि इसके रूट्स बदल दिए जाए। तो हमने एक ये आप देख सकते हैं मैंने सप्लाई जोड़ी हुई है खुद ग्राफ्ट करके, तो ये अभी यहाँ से फूड इसको पास आउट कर रही है, इसकी जो डैमेज रूट है वो भी वर्किंग कर रही है। तो जब रूट डैमेज हुआ उससे क्या हो गया, प्लांट का साइज़ ड्वार्फ रहेगा, ड्वार्फ रहने से कैसे रूट स्टॉक की तरह बन गया, बट ये सीडलिंग है। तो आप देख सकते हैं कि अगर सीडलिंग पे भी हम साइज़ कंट्रोल करते हैं प्लांट का और उसको अच्छे से मैनेज करते हैं तो आप फ्रूट की क्वालिटी देखिए। मैं आप लोग को दिखाने की कोशिश करता हूँ, थोड़ा फोकस ब्लर हो रहा है।
ये देखिए आप लोग फ्रूट किस तरह का है। साइज़ भी लगभग अभी अच्छा ही है। तो और क्वालिटी शाइन बेहतरीन। तो बस आप लोग फोकस रहिए। अगर किसी बागवान भाई को शेड्यूल बनाना है अपना, जो मेरा शेड्यूल रहता है, हम नौनी के विश्वविद्यालय का शेड्यूल ही फॉलो करते हैं, बट हम उसमें से भी कौन से फंगिसाइड्स और न्यूट्रिशन यूज़ करते हैं जो हमारे पॉकेट फ्रेंडली हो, जो हमारे लिए बजट में हैवी ना पड़े। तो आप लोग को भी वैसा ही करना है ताकि आपके ऊपर कोई बर्डन ना पड़े एक्स्ट्रा, आप लोग का खर्चा ना हो, आप लोग का फ्रूट भी क्वालिटी बने और आप लोग के जो बजट है वो भी कंट्रोल में रहे। ऐसा ना हो कि आप गंवाएँ ही गंवाएँ, आप लोगों को कमाना है। हम लोग सेब इसलिए लगा रहे हैं ताकि हमारी अर्निंग हो, तो अर्निंग का भी देखना है, तो बजट इस हिसाब से हमारे को कंट्रोल करना है, प्रॉपर बजटिंग करनी है कि हमें इस ईयर कितना खर्च करना है, उसमें भी मैं मदद कर सकता हूँ। इसलिए मेरे साथ जुड़िए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।